सभी छात्रों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel N C E R T platform पर। इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल पर। अगर आपको 10 लाइनों में निबंध लिखने के लिए कहा जाए तो आप किस प्रकार से अच्छे अच्छे बिंदुओं के माध्यम से लिख सकते हैं। पहला पॉइंट सरदार वल्लभ भाई पटेल से संबंधित 31 अक्टूबर को इनका जन्म हुआ था, उसे एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 31 अक्टूबर आगे आने वाला है। आपसे परीक्षा में या आपसे कक्षा में इस पर निबंध लिखने के लिए कहा जा सकता है। तो देखते हैं किस प्रकार से आप इसे लिख सकते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल, पहला पॉइंट है, सरदार वल्लभ भाई पटेल एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने भारत की स्वतंत्रता में बहुत ही अच्छा भूमिका निभाई थी। अगला है, उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ कई आंदोलनों में भाग लिया था। तीसरा बिंदु है, इनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को नडियाड, गुजरात में हुआ था। चौथा पॉइंट है, इनके पिता का नाम झवेर भाई पटेल तथा माता का नाम लाडबाई था। पांचवा पॉइंट आप लिख सकते हैं, उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा गुजरात में ही पूरी की। छठा पॉइंट आप लिख सकते हैं, वह महात्मा गांधी जी की विचारधारा से काफ़ी प्रभावित थे और उनकी काफ़ी प्रशंसा भी करते थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी महात्मा गांधी जी की काफ़ी प्रशंसा करते थे। सातवां पॉइंट है, सरदार पटेल जी को पूरा देश लौह पुरुष के नाम से जानता है। आठवां पॉइंट है, स्वतंत्रता के बाद भारत को एकजुट करने में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। रियासतों में बटा हुआ था भारत स्वतंत्रता के समय, तो इन्होंने पाँच सौ तिरसठ रियासतों का विलय भारत में कराया था। अगला पॉइंट है, 31 अक्टूबर पटेल जी के जन्म दिवस को राष्ट्रीय एकता दिवस के तौर पर भी मनाया जाता है। दसवां पॉइंट है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो निधन था वह 15 दिसंबर 1950 को 75 वर्ष की आयु में हो गया था। अगर आपको किसी और टॉपिक पर निबंध चाहिए तो कमेंट करें। अगर आपका कोई भी प्रश्न है, कुछ भी आप हमसे चाहते हैं तो आप कमेंट अवश्य करें, हम आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।